अस्सलाम वालेकुम जी। So we are done with the logo design process. इसके बाद मैं आपसे कुछ platforms शेयर करना पसंद करूँगा and they are very important और आपसे शेयर करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप logo design प्रोसेस को मज़ीद समझना चाहते हैं और और भी एक्सपर्ट से आप सीखना चाहते हैं कि वो किस तरह से एक logo को रीडिज़ाइन करते हैं, किस तरह से उनका थॉट प्रोसेस इन्वॉल्व होता है और वो बैक एंड पे इंस्पायरेशंस कैसे ले रहे होते हैं, स्केच कैसे कर रहे होते हैं और उसके बाद उसको इलस्ट्रेट कैसे करते हैं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट और हर डिज़ाइनर का प्रोसेस डिफरेंट होता है, तो जो प्रोसेस आपको ईजी लगता है आप उस प्रोसेस के साथ जा सकते हैं। So there is a channel the future academy, आप यूट्यूब पे इस चैनल को सर्च करें और इसके बाद इसके वीडियोज़ वाले सेक्शन में आ जाएं। वीडियोज़ वाले सेक्शन में आके मैं आपको दो वीडियोज़ का थोड़ा सा फॉलोअप दिखाता हूँ कि उन दो वीडियोज़ में क्या है। तो आप यहाँ पे कुछ वीडियोज़ देख सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे logo थेरेपी नज़र आएगी, ठीक है, logo थेरेपी आपको नज़र आ रही है। सो logo थेरेपी या logo क्रिटिक्स, ये वो सारी वीडियोज़ हैं जहाँ पे आपको एक एक्सपर्ट किसी दूसरी कंपनी का logo रीडिज़ाइन करता हुआ नज़र आएगा, ठीक है, और अपना वो प्रोसेस शेयर करेगा कि मैं कि मैंने किस प्रोसेस के ज़रिए इस logo को रीडिज़ाइन किया है। तो यहाँ पे एक वीडियो है logo थेरेपी, एपिसोड फोर है इनका, इसको ओपन कर लेते हैं। तो एक बंदे ने पोस्ट किया द फ्यूचर एकेडमी के फेसबुक ग्रुप के ऊपर अपना logo, और Hadeel designer, she is a designer, और इसने इस logo को पिक किया और इसके बाद इसको रीडिज़ाइन किया, ठीक है। तो इसका प्रोसेस क्या था, फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक इमेज ली गई और इसके बाद कुछ कलर्स के साथ प्ले करके इसको डार्क मोड में कन्वर्ट कर दिया गया। इसके बाद इसको स्केच किया गया, ठीक है। स्केच करने के बाद Illustrator में कुछ गाइड्स प्लेस की गई और पेन टूल का इस्तेमाल करते हुए, कुछ शेप्स का इस्तेमाल करते हुए उसको मज़ीद रिफ़ाइन किया जा रहा है, ठीक है। और उसके बाद ये हमारे पास एक आइकॉन क्रिएट हो गया। इसके बाद इसको मज़ीद रिफ़ाइन किया जा रहा है और मज़ीद इंस्पायरेशंस ली जा रही हैं कि मुख्तलिफ़ चीज़ें कैसे नज़र आती हैं और क्या ऑब्जेक्ट्स कैसे दिखते हैं ताकि उसकी रिप्रेजेंटेशन दिखाई जाए, ठीक है। तो ये एक छोटी सी ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन है। ये ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस भी हम लोगों ने किया, तो डिफरेंट तरीके हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस के। और उसके बाद जी ये डिफरेंट वेरिएंट्स क्रिएट किए गए, तो ये डिफरेंट वेरिएंट्स आए और उसके बाद ये एक फ़ाइनल logo क्रिएट किया गया और कुछ गाइड्स के थ्रू उसको रिप्रेजेंट किया, ठीक है। ये कलर्स ऐड कर दिए गए उसके अंदर और ये आपके पास एक फ़ाइनल रिप्रेजेंटेशन नज़र आ रही है और ये दिस इज़ द मॉकअप, ठीक है जी। So this is how you can go through different videos. इसके बाद मैं आपको एक सेकंड वीडियो की तरफ लेके आता हूँ, दैट इज़ एपिसोड फाइव। और यहाँ पे अगर आप ये देखें, ट्रैवन का logo रीडिज़ाइन किया गया है, ये उनका प्रीवियस logo है और इसको वो रीडिज़ाइन करेंगे, ठीक है जी। और ये उनका थोड़ा स्केच प्रोसेस है, ये उनका उसको स्केच को कन्वर्ट कर रहे हैं इलस्ट्रेशन के अंदर, उसको वेक्टराइज कर रहे हैं। और ये इनके डिफरेंट स्टेप्स हैं, उन्होंने सारे स्टेप्स अपने रिकॉर्ड किए हैं कि मैंने कौन से स्टेप में क्या चीज़ ऐड की है, ठीक है। और फाइनल जो रिज़ल्ट है वो हमारे पास यहाँ पे आता है, ठीक है। और वो एज एन ऐप आइकॉन कैसा नज़र आएगा उसके डिफरेंट वेरिएंट्स उन्होंने क्रिएट किए, ठीक है जी। So this one was the previous logo and this is the new logo. तो इसमें भी आपको उनके पूरे प्रोसेस की समझ आएगी कि वो कैसे प्रोसेस के थ्रू गुजरे और उन्होंने कैसे उसको रीडिज़ाइन किया। So these videos are very important for you अगर आप logo design के प्रोसेस को समझना चाहते हैं और अपने प्रोसेस को एक प्रो लेवल पे लेके जाना चाहते हैं। So this is very important कि आप उन लोगों से भी सीखें जो कि इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स हैं और they are doing a very good work in the market. इसके बाद मैं एक और एक, एक वेबसाइट आपसे शेयर कर लेता हूँ, that is the just creative, just creative dot com. आप इस वेबसाइट पे जाएं और यहाँ पे जाके आपको मल्टीपल आर्टिकल्स मिलेंगे। आप ब्लॉग्स वाले सेक्शन में चले जाएं। फॉर एग्जांपल मैंने एक आर्टिकल ओपन किया हुआ है, that is branding identity and logo design explained, ठीक है। ये हमने थोड़ा सा शुरू में किया भी था कि ब्रांड आइडेंटिटी और logo में क्या डिफरेंस है। आप मज़ीद इसको रीड कर सकते हैं, ठीक है जी। और इसके बाद कुछ और यहाँ पे आपको आर्टिकल्स मिलेंगे that how much for a logo design, कि आप कितना चार्ज कर सकते हैं या लोग कितना चार्ज कर रहे हैं एक logo design का। और इसके बाद हमारे पास एक और आर्टिकल है, that is what makes a good logo, ठीक है। तो फाइव प्रिंसिपल्स हैं, कुछ प्रिंसिपल्स हमने भी डिस्कस किए थे। तो it is very important for you to read some of the articles to know more about the logo design, जैसा कि how to present your logo design to clients, to top tips and tools. तो कुछ चीज़ें हमने भी देखी हैं, मज़ीद आप uh, इस ब्लॉग पे जाके जैकब से भी लर्न कर सकते हैं। Jacob Cass is a brand designer and strategist. तो जस्ट क्रिएटिव ये आपके लिए एक वेबसाइट है that is very important for you. और इसके अलावा go to the future academy channel और यहाँ पे जाके जितने भी logo थेरेपी के वीडियोस अवेलेबल हैं इनको देखें और जानें कि डिफरेंट designers के डिज़ाइन प्रोसेस क्या है और किस तरह से वो सोचते हैं और किस तरह से वो डिज़ाइन करते हैं। So go through the videos, go through different articles, go to go through different blogs. This is very important for you. और अपने logo को मज़ीद रिफाइन करें। That's all for these inspirational websites. See you in the next lesson. Thank you so much.